नमस्कार आपके साथ मैं हुशलपी और आपको बजट पर हमारी खास रिपोर्ट हम दिखाएंगे लेकिन उससे पहले बजट से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर का हम रुख करने जा रहे हैं आज पेश किया जाने वाला बजट कल तक के लिए टल सकता है खबरे यह आ रहे हैं सांसद इहमत के निधन के चलते दरसल यह हालात बने हैं आपको बता दे बीती रात सांसद इहमत का दिल का दौरा पढ़ने से निधन हो गया था वित्राजमंत्री संतोष गंगवार ने कहा है कि इस बारे में आखरी पैसला लोकसभा की स्पीकर को लेना है गंगवार के मताबिक अभी तक तो यह परंपरा ही रही है कि सिटिंग संसद के निधन सांसद के निधन पर संसद सगित होती है क्या आज आम बजट पेश नहीं होगा इसे लेकर अटकले अभी बनी हुई है सांसद ई एहमत के निधन के बाद यह कहा जा रहा है तो वित्राजमंत्री संतोष गंगवार ने क्या कुछ कहा है यह भी आप सुनगे अधरनिया अधिक्समोदया डिसाइड करेंगी और वो मुझे लगता है कि अभी जल्दी फैसला कर लेंगी उम्मीद क्या लग रही है क्या परंपरा क्या है अब इतक परंपरा यह रहिए कि अगर सिटिंग सांसद की कस और वास होता है तो सदन इस्तकित होता है तो आज पेश होने वाला आम बजट गुरुवार तक के लिए टल सकता ऐसी पर संभावनाय बनी हुई है दरसल संसद में आम बजट आज पेश लेकिन इसे लेकर अब समंजस की सिती बन गई है दरसल केरल से सांसद और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के नेता इहमत के निधन के चलते ही कहा यह जा रहा है कि आज संसद की कारवाही को सगित किया जाए और अभी आप यही सुन रहे थे कि जिस तरह से वित्त राजमंत्री संतोष के अंगवार भी यह कह रहे थे कि इसकी संभावना वनी हुई है कि आज सदन की कारवाही को सगित किया जाए आप इस पर सिती कि कब तक सपष्ट हो पाएगी यह देखना होगा